मीराबाई की भगवान श्री कृष्ण के प्रति भक्ति को आप सभी भलीभांति जानते ही हैं। मीराबाई ने जीवन भर भगवान श्री कृष्ण की भक्ति की और अपना संपूर्ण जीवन उनकी भक्ति में समर्पित कर दिया था। और अब कलयुग में भी मीरा जैसी भक्त प्रकट हुई है। दरअसल एक लड़की आज के जमाने में रहते हुए भी भगवान विष्णु से शादी कर ली। यहाँ तक कि शादियों में जितने भी रस्म होते हैं, उस लड़की ने सारे रस्मों को निभाया। बाराती में दूल्हा बारात लेकर आता है, ऐसे ही भगवान विष्णु भी उस लड़की के लिए बारात लेकर आए। उस बारात में कुल 311 बाराती शामिल हुए। लड़की का कन्यादान भी हुआ। अब कौन है ये लड़की, ये सब आपको आगे के वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो को अंत तक पूरा देखें। अब नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Junction और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। भक्ति तो हर कोई करता है, भक्त भी हर कोई होता है। दरअसल जयपुर की रहने वाली एक लड़की जिसका नाम पूजा सिंह है, उसने भगवान विष्णु से शादी कर लिया है, जिसके बाद अब खूब चर्चा का विषय बन गई है। कोई उसका साथ दे रहा है तो कोई उसे गलत बोल रहा है। शादी को उसने पूरे हिंदू रीति रिवाजों से किया है और जैसे अन्य लड़कियों की शादी होती है वैसे ही इस लड़की का भी शादी होता है। हल्दी फंक्शन हुआ, मेहंदी का भी इंतजाम किया गया और देखते देखते शादी भी हो गई। सात फेरे भी ली, शादी में कन्यादान भी हुआ, हंसी खुशी उसकी विदाई भी हुई। वहीं जब लड़की से बातचीत किया गया तो पता चला कि घर वाले, रिश्तेदार वाले शादी कराने का दबाव बना रहे थे और मुझे शादी नहीं करना था, पर सब लोग बोल रहे थे कि अगर शादी नहीं करोगी तो क्या घर पर कुंवारी बैठी रहोगी। इसी के चलते मैंने शादी करने का फैसला किया और जाकर पंडित जी से बात की कि मैं ठाकुर जी से शादी कर सकती हूँ कि नहीं, तो पंडित जी ने बोला कि कर सकती हो। जिसके बाद मैं अपने परिवार वालों से बातचीत की। शुरू में तो कोई भी तैयार नहीं हो रहा था, पापा भी एकदम मना कर दिए। फिर बाद में मेरी मम्मी मान गई, फिर उन्होंने ही मेरे सारे शादी का खर्चा उठाया। पापा तो इस शादी के लिए माने नहीं, लेकिन फिर भी मैं ठान रखी थी कि मुझे शादी करना है तो भगवान विष्णु जी से ही। तो फिर मेरा शादी हुआ। शादी में मेरी मम्मी ने मेरा कन्यादान भी किया। कन्यादान में माँ ने ग्यारह हजार रुपये और ठाकुर जी के लिए पोशाक दिया। आपको बता दूं कि यह शादी 8 दिसंबर को हुई है। शादी मंदिर में हुई, जहां लड़की के परिवार वालों में से कुछ ही लोग आए, जिसमें लड़की के पिता नहीं आए। बाकी उसकी सहेलियों ने भी उसका भरपूर साथ दिया। पूरे धूमधाम से उसकी शादी हुई। उस शादी में पूरा 2 लाख का खर्च हुआ। जब उस लड़की से पूछा गया कि आपको शादी करनी ही थी तो आप किसी और से कर लेती, लेकिन ठाकुर जी से ही क्यों? तो फिर उसने बताया कि मैं 30 साल की हूँ। अधिकतर लड़कियों की शादी 20 से 30 साल की उम्र में घर वाले कर देते हैं, जिसके चलते मेरे परिवार वाले भी रिश्तेदारों के दबाव में आकर शादी के लिए लड़का देखने चले गए। लड़के वाले देखने के लिए भी आए, पर जैसे तैसे पहला शादी टूट गया। फिर घर वाले दूसरी शादी देखने लगे। मैंने भी सोच रखा था कि मैं शादी करूंगी। शादी ना करने का कारण पूजा ने बताया कि बचपन से देखते आई हूँ कि एक वैवाहिक जीवन कैसा होता है, इसलिए मैं भी शादी नहीं करना चाहती थी।
लड़की को शादी में कितना सारा कुछ झेलना पड़ता है। लड़कों को तो कोई कुछ नहीं बोलता है, पति पीकर आता है, पत्नी को मारता है, घर वाले भी पति को ही सपोर्ट करते हैं, लड़की बेचारी बेसहारा हो जाती है। लेकिन रिश्तेदार और परिवार वाले बोले कि एक लड़की के लिए सुहागन होना बहुत सौभाग्य की बात है, इसीलिए मैंने ठाकुर जी से शादी किया है। ठाकुर जी मंदिर में रहेंगे और मैं अपने घर पर। ठाकुर जी तो अमर रहते हैं, तो अब मेरा सुहाग भी अमर हो गया। आपको बताते चले कि पूजा अब अपने घर पर ही रहती है। अपने घर के अंदर ही छोटा सा ठाकुर जी का मंदिर बनवाई है, उसी में सुबह शाम पूजा करती है। ठाकुर जी को सुबह शाम भोग लगाती है। लड़की की मां रतन कंवर भी इस शादी से बेहद खुश है। वहीं पंडित राकेश शास्त्री जी शादी करवाए हैं, उनसे बातचीत किया गया तो उनका यही कहना है कि ये कोई गलत काम नहीं है। शादी के टाइम पर दूल्हा दुल्हन का मांग भरता है, लेकिन इस शादी में दुल्हन ने ठाकुर जी के नाम का सिंदूर अपने हाथों से अपने मांग में भरा। इस शादी के होने के बाद अब हर जगह इसी शादी की चर्चा हो रही है। कुछ लोग शादी को सही बोल रहे हैं तो कुछ लोग इस शादी पर सवाल खड़े कर रहे हैं। अब आप क्या कुछ कहना चाहेंगे कमेंट बॉक्स में बताएं। इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें हमारे साथ और देखते रहिए Janta Junction. वीडियो को लाइक शेयर करें। धन्यवाद।